हेलो फ्रेंड कोटिन टुटोरियल्स इन हिंदी में आपका स्वागत है आज की इस लेक्चर में हम लॉजिकल ऑपरेटर्स के बारे में हम जानेंगे तो लॉजिकल ऑपरेटर्स क्या होते हैं एक्षे अपने पिछले वीटियो में पढ़ा था ऊपरेटर चौ ing लिए ये लॉजिकल कि यूजिकर अधिस कर सकते हैं इसके लिए हम यूज़ करते हैं तो आप देख सकते हैं कि यह जो double dash है तो true is the either of the boolean expression is true जब जो boolean expression true होगा तो उसके बार true होगा इफ अब यह जो and and operators है इसका यूज़ हम करते हैं पुरा all जब जितने भी all है तो वो true होगे तब यह true होगा तो इसके कुछ examples वगरा हैं आप देख सकते हैं कि well a variable e में 10 की value डाल दी है और rebel b है उसमें हम 9 value assign करें और जो c है उसमें minus 1 हमें डालें well result boolean तो result जो होगा वो boolean type हो होगा result तो result है a greater than b है and a greater than c to result फिर जहीं क्या एक रिटर नहीं तो यह है print result तो इसमें print result प्रिंट रिजल्ट आ रहे हैं true तो इसी true इसके output true आ रहे हैं तो हम इसे को रिटर से अब देखते हैं कि कैसे इसका अब पूर देखने हैं लीटर से तो यहाँ है कि यहां पर मैंने code copy paste कर दिया है तो यहां पिसको पहले virus इससी को我们 इस program को run करके देखते है तो पहले हमने इस program को run करके देखा तो यह पर true आ रहा है तो यह true हो रहा है तो iskeya तो इसमें यह operator लगा देते हैं तो यह operator लगा कि हम फिर इसको रन करके देखते हैं तो इसमें भी true हो रहा है क्योंकि जो operation है यह बड़ा है तो अगर हम यह बड़ा ही है तो हम इसमें फिर changes करते हैं जो i के value है अगर है जो a पड़ा है तो ए की value हम 1 कर देखें अब फिर यूंछ स्कून हम this िघ्न जो कर देखेंक तो यह बड़ा है तो आप देख सेखें कि a के value चोटी है तो इसले यह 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 हं पर true नहीं यह हो रहा है सो यहांपर वाल्स आरा एक यहांपर हम दिख सकता हैं यहांपर यहांthe और यूस्ट किया है तो true is either a proven act of action, इस्टों मुलब कोई भी अगर एक भी अगर उसमें जो statement है, इसमें से एक भी statement अगर true हो जाता है, इसमें जो हमने यहाँ पर लिखा है, यह greater than B या एक less than C, अगर यह दोनों में इस operators, अगर कोई भी operators या कोई भी condition सही हो जाता है, true हो जाता है, तो यह operators इसमें true value आजाएगा, और इसमें यह net operators लगाने से क्या होता है, कि सभी जो, उसमें जो सभी जो condition है, वो शही होना चाहिए, तभी इसके value true आएगा, तो आशा करता हूँ कि आपको यह समझ में आ गया होगा, तो thank you for watching and मिलते हैं next video.